Good morning everyone. इस वीडियो में हम लोग एएफ सिग्नल जनरेटर के बारे में स्टडी करेंगे। So first of all signal generator क्या होता है? तो सिग्नल जनरेटर के बारे में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि सिग्नल जनरेटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो मेरा प्रोड्यूस करता है रिपीटिंग और नॉन रिपीटिंग सिग्नल्स, ठीक है, जो प्रोड्यूस करता है मेरा रिपीटिंग और नॉन रिपीटिंग सिग्नल्स, ठीक है। तो मेरा एएफ सिग्नल्स जनरेटर्स जो होते हैं वो मेरा प्रोड्यूस करते हैं पीरियोडिक सिग्नल्स, ठीक है। कैसा प्रोड्यूस करेंगे? Periodic signals having a frequency of audio frequency range, ठीक है। ऐसा सिग्नल जनरेटर जो प्रोड्यूस करेगा सिग्नल, ठीक है, पीरियोडिक सिग्नल जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज जो होगा वो मेरा ऑडियो फ्रीक्वेंसी के रेंज में होगा। तो उस तरह के सिग्नल्स जनरेटर को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स जनरेटर, ठीक है। जो ऑडियो फ्रीक्वेंसी का रेंज होता है वो मेरा twenty hertz to twenty kilo hertz तक होता है, ठीक है। देखते हैं हम नेक्स्ट, देखते हैं हम लोग AF sine and square wave generator, ठीक है। ये सिग्नल जनरेटर होता है जो मेरा audio frequency sine wave produce करे और audio frequency square wave generate करे, ठीक है। सो, ऐसा एएफ सिग्नल जनरेटर जो जनरेट करता है आइदर साइन वेव और square wave in the range of audio frequency based on the requirement is called AF sine and square wave generator, ठीक है। तो जो AF sine and square wave generator ऐसा जनरेटर है जो मेरा प्रोड्यूस करेगा साइनोसॉइडल वेवफॉर्म और आइदर स्क्वायर वेवफॉर्म, मीन्स ऐसा जनरेटर जो बोथ प्रोड्यूस करे साइन वेव भी और स्क्वायर वेव भी, जैसा हमको रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग ये प्रोड्यूस करे, लेकिन इसका रेंज होना चाहिए मेरा ऑडियो फ्रीक्वेंसी में, ठीक है, means twenty hertz to twenty kilo hertz तक, ठीक है। अब देखिए इसका ब्लॉक डायग्राम यहाँ पे शोन किया गया है, ठीक है। देखिए इसका ब्लॉक डायग्राम है AF square and sine wave generator, ठीक है। तो इस ब्लॉक डायग्राम पे देखिएगा कि दो पाथ है, इसको हम लोग ये कौन सा फर्स्ट पाथ को हम लोग क्या बोल रहे हैं, अपर पाथ, है ना, ये अपर पाथ हो गया। सेकंड वन क्या है, लोअर पाथ, ठीक है। तो अपर पाथ मेरा क्या प्रोड्यूस करेगा, AF sine, AF sine wave output, ठीक है। और लोअर पाथ मेरा क्या प्रोड्यूस करेगा, एएफ स्क्वायर वेव, ठीक है। मीन्स एक ही जनरेटर पे मेरा बोथ प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे मेरा वेन ब्रिज ऑसिलेटर है, वेन ब्रिज ऑसिलेटर, ठीक है, वो मेरा कनेक्टेड हो रहा है एक अपर पाथ से लोअर पाथ से बाय यूजिंग स्विच। यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि एक स्विच लगा हुआ है, ठीक है, इसको ए बोल सकते हैं, इसको बी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ अगर मान लीजिए वेन ब्रिज ऑसिलेटर का स्विच ए से अगर कनेक्टेड होगा तो वो मेरा प्रोड्यूस करेगा ए एफ साइन आउटपुट। अगर वेन ब्रिज ऑसिलेटर कनेक्टेड होगा मेरा स्विच बी से, it means अगर ये वाला जो लाइन है यहाँ कनेक्ट हो जाएगा तो वो लोअर पाथ से कनेक्ट हो जाएगा, लोअर पाथ से कनेक्ट हो जाएगा तो वो क्या प्रोड्यूस करेगा, ए एफ स्क्वायर वेव।
ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखिए, अब यहाँ से मान लीजिए वेन ब्रिज ऑसिलेटर मेरा स्विच ए से कनेक्ट होगा, तब इस पर कौन कौन सा ब्लॉक है मेरा, एक तो साइन वेव एम्पलीफायर है, दूसरा एटेन्यूएटर, ठीक है। मीन्स अपर जो पाथ है उस पर मेरा टू ब्लॉक्स कंटेन कर रहा है, साइन वेव एम्पलीफायर और एक एटेन्यूएटर, ठीक है। अब देखिए वेन ब्रिज ऑसिलेटर जो होता है उसका आउटपुट हमको पता है साइनोसॉइडल होता है, ठीक है। अब साइनोसॉइडल आउटपुट it means कहीं ना कहीं वेन ब्रिज ऑसिलेटर मेरा साइन वेव ही आउटपुट पे दे रहा है, ठीक है। तो साइन वेव ही आउटपुट मेरा दे रहा है, तो हमको बस क्या करना है, उस सिग्नल्स को एम्पलीफाई करना है, ठीक है। और एक एटेन्यूएटर लगाएंगे, मीन्स हम ऑडियो फ्रीक्वेंसी का एटेन्यूएटर लगाएंगे, मीन्स अगर जो भी वेन ब्रिज ऑसिलेटर, अगर मान लीजिए कि sinusoidal wave form twenty hertz to twenty kilo hertz, ठीक है, इससे अगर ज़्यादा हो या इससे कम हो तो उतने फ्रीक्वेंसी को एटेन्यूएटर क्या करेगा, स्टॉप कर देगा, बाकी इतने फ्रीक्वेंसी, इतने रेंज के फ्रीक्वेंसी के सिग्नल्स को ये अलाउ करेगा, ताकि मेरा जो आउटपुट हो वो मेरा audio frequency sine wave output produce हो जाए, ठीक है। तो ये मेरा फर्स्ट पार्ट हो गया। मीन्स अगर अपर पाथ पे जाता है स्विच, अगर ए से कनेक्टेड होता है तो इस वे से मेरा sinusoidal output of frequency, audio frequency range produce होगा, ठीक है। सेकंड वाला, अगर मान लीजिए कि इसका जो स्विच है वेन ब्रिज ऑसिलेटर का आउटपुट का जो स्विच होगा, अगर मान लीजिए बी से कनेक्टेड होगा, ठीक है, अगर मान लीजिए ये स्विच यहाँ पे कनेक्ट होगा, ये ए था, ये बी था, ये स्विच है, है ना, यहाँ से कनेक्ट होगा, तब ये किससे कनेक्ट हो गया, फर्स्ट जो लोअर पाथ से कनेक्ट हुआ, ये मेरा क्या है, लोअर पाथ। अब लोअर पाथ में मेरा थ्री ब्लॉक्स है, थ्री ब्लॉक्स क्या क्या है, फर्स्ट मेरा स्क्वायर वेव शेपर है, then मेरा स्क्वायर वेव एम्पलीफायर है, थर्ड वन क्या है मेरा एटेन्यूएटर, ठीक है। अब देखिए हम लोग ये तो पता है वेन ब्रिज ऑसिलेटर का जो आउटपुट है वो मेरा साइनोसॉइडल है, तो फर्स्ट के लिए तो इजी था कि हम जस्ट एम्पलीफायर लगाए और एटेन्यूएटर लगाए तो साइन वेव आउटपुट आ गया, लेकिन स्क्वायर वेव लाने के लिए हमको एक सर्किट का ज़रूरत होगा जो मेरा स्क्वायर वेव, जो साइनोसॉइडल वेव है उसको शेप पे लाएगा स्क्वायर वेव का। तो हम लोग एक यूज़ करेंगे ब्लॉक जो है मेरा स्क्वायर वेव शेपर, ये साइनोसॉइडल वेव फॉर्म को क्या करेगा, स्क्वायर वेव के शेप पे लेकर आएगा। Then हम इसका आउटपुट दे देंगे स्क्वायर वेव एम्पलीफायर पे। स्क्वायर वेव एम्पलीफायर क्या करेगा, जो भी स्क्वायर वेव मेरा यहाँ पे शेप हुआ है इसको एम्पलीफाई करेगा, ठीक है, एम्पलीफाई करेगा। Then हम यहाँ पे एटेन्यूएटर लगाए हैं, एटेन्यूएटर का रेंज मेरा ऑडियो फ्रीक्वेंसी है, it mean सिर्फ ऑडियो फ्रीक्वेंसी रेंज के सिग्नल्स को ये अपने थ्रू अलाउ करेगा, बाकी सबको ये एटेन्यूएट करेगा, मीन्स रोक के रखेगा। Then मेरा जो आउटपुट आएगा वो मेरा क्या हो जाएगा, A F square wave output, ठीक है, means audio frequency square wave मेरा ये जनरेट करेगा at the output of the lower path, ठीक है। ये मेरा अपर पाथ था, अपर पाथ में मेरा ए एफ साइन वेव आउटपुट जनरेट हो रहा है और लोअर पाथ में मेरा A F square wave output generate हो रहा है। ठीक है, इसको हम लोग एक बार रीड कर लेते हैं। ठीक है, बहुत ही सिंपल है। The above block diagram consist of mainly two path, those are upper path and the lower path. Upper path is used to produce AF sine wave and the lower path is used to produce AF square wave. ठीक है, सबसे मेन यहाँ पे क्या है, वेन ब्रिज ऑसिलेटर। ठीक है, वेन ब्रिज ऑसिलेटर के बारे में हम लोग प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो वेन ब्रिज ऑसिलेटर मेरा प्रोड्यूस करता है sine wave in the range of audio frequency. ठीक है, जो वेन ब्रिज ऑसिलेटर होता है वो मेरा ऑडियो फ्रीक्वेंसी रेंज में, ऑडियो फ्रीक्वेंसी के रेंज में साइनोसॉइडल वेवफॉर्म प्रोड्यूस करता है। ठीक है, साइनोसॉइडल वेवफॉर्म। ठीक है, so based on the requirement we can connect the output of Wien bridge oscillator to either upper path and the lower path by the switch. ठीक है, अब हमको जो ज़रूरत हो, हमको साइनोसॉइडल वेवफॉर्म ज़रूरत है तो उसको अपर पाथ में कनेक्ट करेंगे, और अगर हमको square wave generate, square wave का ज़रूरत है तो हम लोग उसको लोअर पाथ से कनेक्ट करेंगे। ये मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि हमको कौन सा आउटपुट चाहिए। ठीक है, so upper part consist of block sine wave amplifier and attenuator. If switch is used to connect the output of Wien bridge oscillator to upper path, it will produce desired AF sine wave at the output of the upper path. ठीक है, सेम लिखा है जो अभी मैंने एक्सप्लेन किया। देन लोअर पाथ पे देखिए क्या है, लोअर पाथ मेरा कंसिस्ट कर रहा है फॉलोइंग ब्लॉक्स, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं square wave shaper, square wave amplifier and attenuator. तो जो स्क्वायर वेव शेपर होगा वो कन्वर्ट करेगा फर्स्ट साइन वेव को स्क्वायर वेव पे। ठीक है, पहला जो साइन वेव था उसको शेप पे लाएगा स्क्वायर वेव पे। फिर अगर स्विच को हम लोग कनेक्ट कर देंगे output of Wien bridge oscillator जो लोअर पाथ पे कनेक्ट कर देंगे तो ये मेरा प्रोड्यूस करेगा A F square wave at the output of the lower path. In this way the, the block diagram, in this way the block diagram that we consider can be used to produce either AF sine wave or AF square wave based on the requirement. हमको जैसा रिक्वायरमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग ये क्या करेगा, हमको साइन वेव प्रोड्यूस करेगा और स्क्वायर वेव। ठीक है, ये स्विच ए था, ये स्विच बी था। अगर स्विच ए से अपर पाथ से कनेक्ट करेंगे तो हमको ए एफ साइन वेव मिलेगा और लोअर पाथ से अगर कनेक्ट करेंगे तो ए एफ स्क्वायर वेव मिलेगा। ठीक है, तो ये ओवरऑल था मेरा A F sine and square wave generator के बारे में। I hope आप लोग को क्लियर हुआ होगा। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, फंक्शन जनरेटर के बारे में। ठीक है, so thank you all of you.